Hello friends, welcome to Gyanseva24. So आज हम करने वाले हैं eduteria 5K का practice set number 45 and 46। तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाने का अधिकार है। तो किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो है राष्ट्रपति संसद का संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है? तो ये अनुच्छेद 108 के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट दिया हुआ है कि कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचक मंडल के सदस्य नहीं होते हैं। तो बताना है कि कौन नहीं होते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राज्य विधान परिषद के निर्वाचित जो सदस्य होते हैं, ये जो होते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचक मंडल के सदस्य नहीं होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question दिया हुआ है कि नीति निदेशक तत्व के संबंध में गलत कथन को चुनिए। तो इनमें से कौन सा कथन है जो गलत है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इन्हें लागू करने के लिए न्यायालय में जाना ले जाया जा सकता है। किनको? जो एक तथ्य है नीति निदेशक तत्व के संबंध में, इसमें यही है गलत है कि इन्हें लागू करने के लिए न्यायालय में लिया जा सकता है, जाया जा सकता है, ये गलत है। नेक्स्ट दिया हुआ है कि किस समिति ने पंचायतों को आर्थिक रूप से निर्भर बनाने के लिए सिफारिश की है? तो किस समिति के द्वारा किया गया है? तो ये हो जाएगा एल एम सिंघवी समिति। एल एम सिंघवी समिति के द्वारा जो है पंचायतों को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने की सिफारिश किया गया है। नेक्स्ट है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया है? तो किस संविधान संशोधन के द्वारा? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया है बयालीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है कि संविधान के भाग 12 में किससे संबंधित प्रावधान किया गया है? तो संविधान जो भाग 12 है उसमें किया गया केंद्र और राज्य के मध्य वित्त का बंटवारा। केंद्र और राज्य के मध्य वित्त का बंटवारा जो दिया गया है संविधान के भाग 12 में दिया गया है। नेक्स्ट है कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को विधि निर्माण का शक्ति प्रदान करता है? तो कौन सा अनुच्छेद करता है? अनुच्छेद 253 जो है ये संसद को विधि निर्माण करने की शक्ति जो है प्रदान करता है, अनुच्छेद 253। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा 253। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य जो वाद 1973 में दिए गए किस निर्णय को सर्वोच्च न्यायालय के सबसे महत्वपूर्ण निर्णयों में से एक माना जाता है? ये माना जाता है संविधान का आधारभूत संरचना का सिद्धांत के लिए जो निर्णय लिया गया था केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद 1973 में ये निर्णय माना गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि संविधान के भाग सत्रह में संघ के शासकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग होने वाले अंकों का वर्णन है, यह निम्नलिखित में से है। तो क्या है? तो भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप है। क्या? तो जो भाग सत्रह के संघ के शासकीय शासकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग होने वाले अंक है, अंकों का वर्णन है, ये है। भारतीय अंकों का अंतरिक्ष अंतर्राष्ट्रीय रूप में आता है। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question है कि राज्यपाल के संबंध में गलत कथन को चुनिए। ठीक है, तो इनमें से कौन सा कथन है जो गलत है? तो वेतन भारत का संचित निधि से हटा दिया जाता है, ये गलत है। और पेंशन राज्य की संचित निधि से दिया जाता है, ये भी गलत है। ठीक है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो और तीन हो जाएगा, तो ऑप्शन यहाँ पे सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस शासक को उसके सिक्कों पर वीणा लिए हुए अंकित किया गया है? तो ये समुद्रगुप्त को अंकित किया गया है उनके सिक्कों पर। नेक्स्ट है कि वैदिक काल में आजीवन अविवाहित रहने वाली कन्याओं को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता था? जो आजीवन अविवाहित रहती थी उनको बोला जाता था अमाजू। ठीक है, अमाजू बोला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ताम्रपाषाणिक स्थलों में अनाज का सबसे बड़ा साक्ष्य किस स्थान से स्थल से प्राप्त हुआ है? तो ये जो प्राप्त हुआ है नवदा टोली से। ठीक है, नवदा टोली से प्राप्त हुआ है ताम्रपाषाणिक स्थलों से अनाज का सबसे बड़ा साक्ष्य। नेक्स्ट है कि चौदहवीं सदी पूर्व का बोगाज कोई अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? चौदहवीं सदी पूर्व का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एशिया माइनर से। एशिया माइनर से बोगाज कोई अभिलेख प्राप्त हुआ है चौदहवीं सदी के पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस संगठन का नाम वर्ष अठारह सौ पचासी में बदल करके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा गया था? तो ये रखा गया भारतीय राष्ट्रीय संघ का नाम बदल करके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है अठारह सौ पचासी में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुभाष चंद्र बोस के बारे में निम्नलिखित में से गथन गलत कथन का चयन कीजिए। यहाँ पे जो जापान की सहायता से द फ्री इंडिया सेंटर का गठन किया गया, ये ऑप्शन जो है गलत है। कौन सा? तो जापान की सहायता से द फ्री इंडिया सेंटर का गठन किया गया, ये ऑप्शन जो है गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि मसस्त जागीर की शुरुआत किस मुगल शासक ने की थी? मसस्त जागीर की शुरुआत किया गया है औरंगजेब के द्वारा। किनके द्वारा? तो औरंगजेब के द्वारा। नेक्स्ट है कि फतवा ए आलमगीरी मुस्लिम कानूनों का एक संकलन निम्नलिखित में से किस शासक के शासनकाल में लिया गया था? तो ये जो लिया गया है औरंगजेब के ही शासनकाल में लिया गया है। फतवा ए आलमगीरी मुस्लिम कानूनों का एक संकलन, ये सब लिया गया है औरंगजेब के शासनकाल में।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि कलकत्ता में हिंदू कॉलेज के स्थान संस्थापक कौन थे? कलकत्ता में हिंदू कॉलेज के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय थे। नेक्स्ट है कि लॉर्ड डलहौजी के द्वारा भारत में रेलवे लाइन डालने का मुख्य उद्देश्य था। रेलवे लाइन डालने का मुख्य उद्देश्य लॉर्ड डलहौजी के समय में क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा खानों को बंदरगाहों से जोड़ना। ठीक है, जो खान थे उनको बंदरगाहों से जोड़ने के लिए ही रेलवे लाइन का जो था करवाए थे लॉर्ड डलहौजी के समय में। ये मुख्य उद्देश्य था उनका कि खानों से बंदरगाहों को जोड़ा जाए, जिससे वो अपना आयात निर्यात आसानी से कर सके। नेक्स्ट है कि असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों को जलाने को एक निष्ठुर बर्बादी किसने घोषित किया था? तो किसके द्वारा किया गया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा किया गया था निष्ठुर बर्बादी, जो कि विदेशी कपड़ों को जलाने का एक घोषणा किए थे। नेक्स्ट है कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसने किया था? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का जो है प्रतिनिधि किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा। ठीक है, प्रतिनिधित्व किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा। नेक्स्ट है कि ब्रिटिश प्रधानमंत्रियों में से किसने भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था? तो किसने भेजा था? तो विंस्टन चर्चिल। विंस्टन चर्चिल जो थे ये भेजे थे ब्रिटिश प्रधानमंत्रियों में भारत में क्रिप्स मिशन को। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि मसाला है और उससे शीर्ष उत्पादक क्षेत्र है, कहाँ पे कौन सा मसाला पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर देखना है हम लोगों को। तो केसर जो है ये जम्मू कश्मीर में पाया जाता है, फेमस है। और जो काली मिर्च होता है ये केरल में है। हल्दी जो होता है आंध्र प्रदेश में और जीरा जो होता है राजस्थान में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। फिर से देख लीजिए इसको, जो केसर है वो कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। काली मिर्च कहाँ है? तो केरल में। हल्दी कहाँ है? तो आंध्र प्रदेश में। और जीरा कहाँ है? तो राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दिया हुआ है कि किस कीमतों को किसानों के लिए बीमा कीमत की संज्ञा दी जाती है? तो न्यूनतम समर्थन मूल्य को जो है ये किसानों के लिए बीमा कीमत की संज्ञा दी जाती है किनको? तो न्यूनतम समर्थन मूल्य को। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय कृषि तथा ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना किस समिति की अनुशंसा पर की गई थी? नाबार्ड की स्थापना तो ये किया गया है शिवरामन सिंह समिति। शिवरामन सिंह समिति के जो है अनुशंसा पर किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भिलाई इस्पात संयंत्र किस देश की सहायता से स्थापित किया गया है? भिलाई इस्पात संयंत्र तो ये किया गया है सोवियत संघ की सहायता से भिलाई इस्पात संयंत्र जो है स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न पर विचार करें, निम्न पर विचार करना है जिसमें दिया हुआ है गर्म गर्म और शुष्क जलवायु, हल्की और गीली सर्दी, सदाबहार ओक के पेड़, उपयुक्त भौतिक विशेषताएं निम्नलिखित में से किस क्षेत्र की विशेष विशिष्ट विशेषताएं हैं? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा भूमध्य सागरीय। ये जो विशेषताएं दिया गया है ये भूमध्य सागरीय प्रदेश की जो है विशेषताएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया है कि इनमें से कौन एक सुमेलित नहीं है, जिसमें दिया गया है दर, कुछ दर्रों का नाम है और राज्य का, तो इनमें से बताना है कौन सुमेलित नहीं है। जो माना दर्रा है ये जो है ये सिक्किम में नहीं होगा, ये जो है सुमेलित नहीं है माना दर्रा, ठीक है, तो ये जो है सिक्किम में नहीं है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो होता है माना दर्रा ये उत्तराखंड में है, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे माना दर्रा, ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि नमचा बारवा हिमालय की किस श्रेणी में स्थित है? जो नामचा बारवा है हिमालय की किस श्रेणी में है? तो हिमाद्री या बृहत हिमालय की श्रेणी में, हिमाद्री या बृहत हिमालय की श्रेणी में है। नेक्स्ट है कि नदियों का विसर्प वाहिका जो गोखुर झील के रूप में पाई जाती है क्या कहलाती है? जो नदियों की विसर्प वाहिका है ये जो गोखुर झूल झील के रूप में पाई जाती है उसको क्या कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा मन, उसको मन बोलते हैं। नेक्स्ट दिया हुआ है कि मरु उद्यान किसे कहा जाता है? मरुद्यान किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा रेगिस्तान में हरियाली व जल वाला क्षेत्र को बोला जाता है मरु उद्यान। नेक्स्ट है कि घास के मैदान में कौन है जो सही सुमेलित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लानोज, जो कि वेनेजुएला में पाया जाता है। घास का मैदान है लानोज वेनेजुएला में, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयतन की दृष्टि से साफ पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी होती है? तो ये हो जाए बैकाल झील जो है आयतन की दृष्टि से साफ पानी की सबसे बड़ी झील होती है। नेक्स्ट है कि टोरेस जल डमरू मध्य किन दो द्वीपों के मध्य स्थित है? जो टोरेस है ये किन दो द्वीपों के मध्य स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया एंड एवं पपुआ न्यू गिनी के मध्य। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया एंड जो है पपुआ न्यू गिनी के मध्य स्थित है। कौन सा? तो टोरेस जल डमरू मध्य। नेक्स्ट है कि फाइबर ऑप्टिक्स का किस सिद्धांत पर कार्य करता है? फाइबर ऑप्टिक्स जो है किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा संपूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर। ठीक है, संपूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर ये काम करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि इनमें से असत्य कथन कौन सा है? असत्य कथन कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे कायांतरण में बड़ी आंत जो हो जाती है, कायांतरण में आंत जो है बड़ी हो जाती है, ये यहाँ पे असत्य कथन है। नेक्स्ट है कि एक कार्बन क्रेडिट का मान कितना होता है? एक कार्बन क्रेडिट का मान कितना होता है? तो एक हज़ार किग्रा सी ओ टू, एक हज़ार किग्रा सी ओ टू होता है एक कार्बन क्रेडिट का मान। नेक्स्ट है कि मानव शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? तो ये पैंसठ प्रतिशत होती है मानव शरीर में जो है ऑक्सीजन की मात्रा। इनमें से नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन है जो सुमेलित नहीं है? तो जो तांबा है वो गैल्वनीकरण से संबंधित नहीं है, तो ये हो जाएगा राइट यहाँ पे गलत आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि किसकी मात्रा अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होती है? तो जो H two S O four होता है इसका जो मात्रा होता है अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट है कि सांस लेने एवं छोड़ने की क्रिया के दौरान कौन सी गैस की मात्रा प्रभावित नहीं होती है? कौन सी ऐसी मात्रा होती है जो नाइट्रोजन होता है, ये जो होता है सांस लेने और छोड़ने की क्रिया के दौरान प्रभावित नहीं होता है नाइट्रोजन। नेक्स्ट है कि दूध का आपेक्षिक घनत्व किसमें मापा जाता है? दूध का आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है लैक्टोमीटर से। नेक्स्ट है कि तत्वों में से पृथ्वी पर सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा होता है? तो ये हो जाएगा यूरेनियम, जो कि पृथ्वी पर सबसे भारी तत्व होता है तत्वों में। नेक्स्ट है कि कौन तना का उदाहरण नहीं है? तो तना का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो जो शकरकंद है वो तना का उदाहरण नहीं है, बल्कि जड़ का हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आमाशय तथा क्षुद्रांत द्वारा यकृत में पोषण युक्त रक्त पहुंचती है, उस वाहिका का नाम क्या है? तो उस वाहिका का जो नाम हो जाएगा यकृत प्रवेश द्वार सिरा, यकृत प्रवेश द्वार सिरा हो जाएगा, जहां से आमाशय और क्षुद्रांत द्वारा जो है यकृत में पोषण युक्त रक्त पहुंचते हैं। नेक्स्ट कि मलेरिया से प्रभावित होने वाले अंग कौन कौन है? मलेरिया से प्रभावित होने वाले अंग, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लीहा। प्लीहा जो है मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वस्त्र निर्माण में प्रयोग में लाए जाने वाले ऐसे पदार्थ जिनका स्रोत पादप नहीं होता है कहलाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? संश्लिष्ट तंतु कहलाते हैं। जो वस्त्र निर्माण में प्रयोग में लाए जाने वाले पदार्थ होते हैं जिनका स्रोत जो होता है पादप नहीं होता है, वो संश्लेषित तंतु कहलाते हैं। नेक्स्ट है कि कौन सा अनुवांशिक रोग नहीं है? कौन सा है जो अनुवांशिक रोग नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा डेमेशिया जो होता है ये अनुवांशिक रोग नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारे शरीर के मुख्य रूप में ऊर्जा उत्पन्न प्रदान करता है, तो कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो हमारे शरीर में मुख्य रूप से ऊर्जा प्रदान करता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये जो दिया हुआ है सेट नंबर 45 का फर्स्ट है कि कौन सा युग्म सुमेलित है, सही सुमेलित है। तो राइट आंसर हो जाएगा मौलाना आज़ाद, जो अल हिलाल लिखे हुए हैं, ये हो जाएगा उनका मौलाना आज़ाद अल हिलाल पुस्तक है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question दिया हुआ है कि व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम एवं द्वितीय सत्याग्रही का के जोड़े का चयन कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विनोबा भावे और जवाहरलाल नेहरू जो है व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम और द्वितीय सत्याग्रही जोड़े हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्थापना के 50 वर्ष पूरे होने पर भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास लिखने वाले अधिकारी साहित्यकार कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पट्टाभी सीतारमैया। पट्टाभी सीतारमैया जो हैं ये थे 50 वर्ष पूरे हो जाने पर भी राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास लिखने वाले आधिकारिक इतिहासकार थे पट्टाभी सीतारमैया। नेक्स्ट कि कौन एक उग्र विचारधारा के समर्थक माने जाते हैं? तो जो विपिन चंद्र पाल हैं ये उग्र धारा के विचारधारा के प्रवर्तक माने जाते हैं। कि किस मुगल शासक के शासनकाल में मनसब व्यवस्था का क्रमिक विकास हुआ? मनसब व्यवस्था का क्रमिक विकास किस मुगल शासक के काल में हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर के शासनकाल में। नेक्स्ट है कि सिविल सेवकों के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता परीक्षा का आरंभ किस चार्टर अधिनियम के तहत किया गया था? तो ये जो हो जाएगा राइट आंसर 1833 ईस्वी के जो चार्टर अधिनियम था उसके द्वारा जो है सिविल सेवकों के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता परीक्षा का जो है अधिनियम तय किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित यूरा, यूरोपियनों में से कौन एक स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आया था? तो जो फ्रांसीसी थे ये जो है स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि आधुनिक भारत के निम्नलिखित संस्थानों एवं संस्थापकों में कौन सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर दिया हुआ है सेवा सदन एम जी रानाडे के द्वारा जो है संस्थापक जो नहीं थे, संस्था जो था वो नहीं किए थे। राइट आंसर हो जाएगा Seva Sadan M G Ranade. Next question है कि ब्रिटिश भारत की सेना ने धार्मिक आधार पर सबसे पहले किस वर्ष सरकार के आदेश का विरोध किया था? तो ये किया गया था जो है 1824 ईस्वी में। 1824 में जो है ब्रिटिश सरकार ने सेना ने धार्मिक आधार पर जो है सबसे पहले सरकार के आदेश का विरोध किया था 1824 ईस्वी में।
नेक्स्ट दिया हुआ है कि किस वायसराय ने गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कह करके संबोधित किया था? वन मैन बाउंड्री फोर्स बोल के संबोधित किया है तो माउंट बेटन ने, ठीक है, one man boundary force Mountbatten ने बोला था। नेक्स्ट है कि गुप्त शासन में, नेक्स्ट है कि गुप्त शासन में निर्मित दशावतार मंदिर किस देवता को समर्पित है? जो है दशावतार मंदिर जो है गुप्त शासन में किस देवता को समर्पित है? तो विष्णु देवता को समर्पित है। नेक्स्ट है कि निष्काम कर्म का सिद्धांत सर्वप्रथम किसमें प्रतिपादित किया गया था? निष्काम कर्म का सिद्धांत जो है प्रतिपादित किसमें किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ईपो ईशोपनिषद में, ईशोपनिषद में किया गया था निष्काम कर्म का सिद्धांत। नेक्स्ट है कि गुप्त काल में सर्वाधिक अभिलेख किस शासक के मिलते हैं गुप्त काल में? तो राइट आंसर हो जाएगा कुमार गुप्त फर्स्ट के मिलते हैं गुप्त काल में जो है सर्वाधिक अभिलेख। नेक्स्ट है कि किस स्थल से मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी सावधान से प्राप्त हुआ है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बुर्ज होम का। बुर्ज होम का जो है वहाँ पे कुत्ता और मानव दोनों का सावधान कंकाल पाया जाता है। नेक्स्ट है कि अनेकांतवाद या स्यायवाद निम्नलिखित में से किसका क्रोध सिद्धांत एवं दर्शन है? क्या? तो अनेकांतवाद या स्यायवाद, तो ये दिया गया है जैन मत के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट है कि सती प्रथा का प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य प्राप्त कहाँ से हुआ है सती प्रथा का? तो राइट आंसर हो जाएगा एरन अभिलेख से प्राप्त हुआ है सती प्रथा का जो है अभिलेख का साक्ष्य। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था, तो कौन सा प्रसिद्ध केंद्र था? तो राइट आंसर हो जाएगा तक्षशिला जो है मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। नेक्स्ट है कि प्रारंभिक मध्यकाल में बिहार का क्षेत्र किसके बीच संघर्ष का अखाड़ा बना रहा? बिहार का जो क्षेत्र था तो ये बना रहा था बंगाल और दिल्ली के बीच में है संघर्ष का अखाड़ा बना था। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष तो ये बनाया गया था सुप्रीम कोर्ट के किसी भी सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश या न्यायाधीश को बनाया जाता है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कि उन्नीस सौ बावन में पहली महिला पहली लोकसभा का गठन किया गया था, ये राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत के महान्यायवादी के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे जो दिया हुआ है कि संसद की कार्यवाही में भाग लेने और वोट देने का अधिकार होता है, ये जो ऑप्शन है ये गलत है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी किसके अंतर्गत बैंकों को अपनी जोखिम भारित परिसंपत्ति तथा अपनी पूंजी के बीच एक निश्चित अनुपात बनाकर रखना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पूंजी पर्याप्त पर्याप्तता अनुपात। पूंजी पर्याप्तता अनुपात को होता है कि बैंकों को अपनी जोखिम भरी परिसंपत्ति तथा अपनी पूंजी के बीच एक जो पूंजी पर्याप्तता अनुपात होता है इसको बना करके रखना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परंपरागत कृषि विकास योजना को कब शुरू किया गया था? तो कब शुरू किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2015 में परंपरागत कृषि परियोजना को शुरू किया गया था। नेक्स्ट है कि वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी का संबंध में असत्य कथन को चिन्हित कीजिए। तो यहाँ पे जो असत्य कथन है उसको चिन्हित करना है। तो राइट आंसर हो जाएगा कि जीएसटी के अंतर्गत पाँच प्रतिशत, बारह प्रतिशत, अट्ठारह प्रतिशत और छब्बीस प्रतिशत की दर है। ये जो ऑप्शन है ये गलत है, राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत की वैसी नदी जो हिमालय की सभी श्रृंखला को काटती है, तो वो कौन सी नदी हो जाएगी? तो सतलज नदी जो है वो हिमालय की सभी श्रृंखला को काटती है। नेक्स्ट है कि कौन एक किसी प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो कौन उत्तरदायी नहीं होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा व्यापक नीच। व्यापक नीच यानी कर्मता जो है ये उत्तरदायी नहीं होता है किसी भी प्रजाति के विलोपन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मकर रेखा इनसे होकर नहीं गुजरती, तो किससे होकर के नहीं गुजरती है? तो जो बोलिविया है इससे होकर के मकर रेखा नहीं गुजरती है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित सागरों का पूर्व से पश्चिम सही क्रम है, तो सही क्रम कौन सा हो जाएगा? बेरिंग सागर, पीला सागर, लाल लाल सागर और कैरिबियन सागर। ठीक है, पूर्व से पश्चिम की ओर ये सही क्रम है। पहले बेरिंग सागर, फिर पीला सागर, फिर लाल सागर, फिर कैरेबियन सागर। Right answer option number D. Next question है कि समुद्र की गहराई किस यंत्र द्वारा मापी जाती है? तो ये मापी जाती है फैदोमीटर से। नेक्स्ट है कि पृथ्वी की आयु का मापन निम्न में से किस विधि द्वारा किया जाता है? पृथ्वी की आयु का मापन, तो राइट आंसर हो जाएगा यूरेनियम डेटिंग के द्वारा। किसके द्वारा? यूरेनियम डेटिंग के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस जंतु में सर्वाधिक पसलियाँ होती हैं? जो सांप होते हैं उनमें जो होती सर्वाधिक पसलियाँ पाई जाती हैं। नेक्स्ट है कि लॉर्ड डिक्टेटर उपकरण को डॉट डॉट के रूप में भी जाना जाता है। तो किस उपकरण, लॉर्ड डिक्टेटर उपकरण को और किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा पॉलीग्राफ के रूप में जाना जाता है। पॉलीग्राफ के रूप में लॉर्ड डिक्टेटर उपकरण को जाना जाता है। नेक्स्ट है कि मानव शरीर के तापक्रम के संबंध में सही कथन चुनिए। तो सही कथन क्या होता है? तो किसी भी मौसम में शरीर के तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होता। ये राइट आंसर हो जाएगा कि किसी भी मौसम में शरीर के तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होता है।
नेक्स्ट है कि रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आने पर श्वास की गति क्या होती है? तो सामान्य से बढ़ जाती है। श्वास की गति जो होती है सामान्य से बढ़ जाती है। नेक्स्ट है कि लंबाई की न्यूनतम इकाई निम्न में से कौन है? लंबाई की न्यूनतम इकाई, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्मी मीटर। फर्मी मीटर होता है लंबाई का न्यूनतम इकाई। नेक्स्ट है कि शरीर का ऐसा अंग जो हर समय काम करता है, तो वो कौन सा अंग हो जाएगा? हृदय हो जाएगा, जो हर समय काम करता हो। नेक्स्ट है कि निम्न में से किसका या किनका विमीय सूत्र M zero L one T minus one होता है के बराबर होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा चाल का। ठीक है, चाल का बराबर होता है। नेक्स्ट है कि श्वसन के दौरान वायु के गमन का सही क्रम क्या होगा? श्वसन के दौरान वायु के गमन का सही क्रम हो जाएगा नासा मार्ग, फिर ट्रेकिया, फिर ब्रोकाई, फिर ब्रोकियोल्स। ठीक है, नासा मार्ग, ट्रेकिया, ब्रोकाई और ब्रेकियोल्स, ये हो जाएगा राइट आंसर। श्वसन के दौरान वायु का गमन का सही मार्ग हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निर्वात में गमन करने वाले तरंग हैं, तो कौन से तरंग होते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा विद्युत चुंबकीय तरंग, विद्युत चुंबकीय तरंग होते हैं। नेक्स्ट है कि कौन सा भौतिक परिवर्तन है? भौतिक परिवर्तन कौन सा हो जाएगा? तो बर्फ का पिघलना जो है यहाँ पर भौतिक परिवर्तन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि निम्न में से किसी एक के लिए केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है। इसमें से कौन होगा जिसके लिए एकमात्र कारण केशिकत्व नहीं होगा? तो पौधों की जड़ों से जल का इसके पूर्ण समूह की ओर बढ़ना, ये सिर्फ केशिकत्व के कारण नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा तत्व नहीं है? तो यहाँ पर कौन सा तत्व नहीं है? तो जो गैस है वो तत्व नहीं होता है। कि कार्बन, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को किस दाब पर संग्रहित किया जाता है? किस दाब पर संग्रहित किया जाता है? तो उच्च दाब पर यह संग्रहित होता है। नेक्स्ट है कि कृषि में प्रयुक्त यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? किसमें? तो कृषि में युक्त प्रयुक्त यूरिया में नाइट्रोजन का, यूरिया में नाइट्रोजन का मात्रा कितना होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा छियालीस प्रतिशत। ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वायु प्रदूषण का जैव सूचक है? कौन सा हो जाएगा? तो लाइकेन हो जाएगा, एक प्रकार का वायु प्रदूषण का ये जैव सूचक है। नेक्स्ट है कि दंत वल्लक, दंत लवक निम्नलिखित में से किस कैल्शियम के किस यौगिक से बनता है? किस यौगिक के द्वारा बनता है? तो राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम फास्फोरेट के द्वारा। किसके द्वारा? कैल्शियम फास्फेट के द्वारा बनता है। दंत लवक में जो कैल्शियम के यौगिक होते हैं वो होता है कैल्शियम फास्फेट यौगिक से बनता है। नेक्स्ट है कि वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसी होती है? कैसी होती है? तो द्रव के कण द्वारा ऊर्जा अवशोषित करने के कारण होती है वाष्पीकरण के कारण शीतलता। नेक्स्ट है कि किस वैज्ञानिक ने द्रवों की विभाज्यता का सिद्धांत सर्वप्रथम प्रस्तुत किया था? तो किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया था? जॉन डाल्टन के द्वारा। ठीक है, जॉन डाल्टन के द्वारा द्रव्यों का विभाज्यता का सिद्धांत सर्वप्रथम प्रस्तुत किया गया था। नेक्स्ट है कि निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का उपयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है अवतल लेंस का यूज किया जाता है निकट दृष्टि दोष में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैग्नीशियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र निम्न में से क्या है? तो इसका हो जाएगा M G C L two. Magnesium chloride का रासायनिक सूत्र हो जाएगा M G C L two.